चैप्टर फोर देख रहे हैं मूविंग चार्जेस और magnetism. मूविंग चार्जेस और magnetism की बात करेंगे, जो आप पी क्यू आर एस यहाँ पर देख पा रहे हैं। इसको as a Amperian Amperian loop लेते हैं, जैसे हम गॉसियन लूप लिया करते थे। फिर हम लाइन इंटीग्रल इस पूरे लूप के लिए ले लेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि क्या मैग्नेटिक फ़ील्ड बन रही है। तो एम्पीरियन लूप बनाया तो हम लगा देते हैं अपना लॉ, जो बी डॉट डी एल है वो क्या क्या होगा। पहले तो हम पी से लेकर एस तक गए उसका, फिर एस से लेकर आर तक गए उसका, फिर आर से लेकर क्यू तक गए उसका, या आर से लेकर क्यू, फिर क्यू से लेकर पी तक गए। ये हो गया आपका। अब इससे एक चीज क्लियर हो रही है इस फिगर से कि जो मैग्नेटिक फ़ील्ड पी क्यू पे बन रही है यहाँ पर, वो तो बाहर है, सोलेनॉइड के बाहर है, वो जीरो हो जाएगी। यानी कि आप ये वाले पोर्शन को, पी क्यू वाले को, इसको जीरो कर सकते हैं। और कुछ पार्ट जो है इस क्यू आर का, कुछ पार्ट बाहर है, कुछ पार्ट अंदर है, कुछ पार्ट बाहर है, कुछ पार्ट अंदर है। तो आप ये कह सकते हैं, जब हम अंदर और बाहर की बात करते हैं तो जो अंदर है वो प, वो परपेंडिकुलर होगा मैग्नेटिक फ़ील्ड के। Some part of sides QR and PR is outside the solenoid and the part which is inside, जो अंदर है वो परपेंडिकुलर होगा जो मैग्नेटिक फ़ील्ड बन रही है, जो बी बन रहा है उसके परपेंडिकुलर है। इसका मतलब आप बी डी एल यानी कि बी डी एल, तो बी डी एल का जो, जब B D L cos theta लेंगे तो कॉस पाई बाई टू आएगा, क्योंकि परपेंडिकुलर की बात कर रहा हूं मैं, तो ये जीरो हो जाएगा, यानी कि ये आपका क्यू आर भी चला जाएगा और एस पी ये भी चला जाएगा। तो ये इक्वल टू जीरो, ये मतलब ये वाला पोर्शन आपका क्यू आर वाला और आपका ये पी एस वाला ये भी चला जाएगा। तो बनता क्या है, बना केवल ये वाला, इसको लेके चलेंगे। तो बी डॉट डी एल क्या हो गया, S to R B D L. यहां पर जो अंदर की बात हम करें तो यहां पर मैग्नेटिक फ़ील्ड मतलब और करंट एलिमेंट का डायरेक्शन सेम है, तो कॉस जीरो आएगा, इसमें दोनों के बीच में जीरो डिग्री है। तो बी बाहर ले लीजिए, इंटीग्रेशन ऑफ डीएल। अब ये लेंथ हमने एल माना था, तो यहां से यहां तक का जो लेंथ है वो एल ही रहेगा। तो पूरा इंटीग्रेट करेंगे एस टू आर तो एल आएगा, बी एल। ये है असली सिचुएशन। अब मान लीजिए कि जो, क्योंकि ये सोलेनॉइड का मतलब ही होता है नंबर ऑफ टर्न्स एन, तो एन टर्न्स है, तो अगर एन टर्न्स हैं जो एम्पीरियन लूप से जा रहे हैं तो ये एल है, अगर एन टर्न्स है तो एन इंटू एल लेंथ हो जाएगी, है ना। अब जो करंट इसके थ्रू जा रहा है हर एक टर्न अगर आई माने तो कुल करंट कितना हो जाएगा, N into I into L, N L तो ये हो गया और आई हो गया। तो कहने का मतलब ये है कि जब बी और डी एल है इसमें आपको म्यू ज़ीरो जब हम एम्पियर एम्पियर सर्किटल लॉ लगाएँगे तो बी डॉट डीएल होगा mu zero N L into I लेकिन अभी अभी हमने बी डॉट डीएल क्या निकाला है? बी एल तो इसको इससे इक्वेट कर दीजिए, इससे इससे इक्वेट कर दीजिए। तो बी एल आ गया आपका mu zero N I N L I L L cancel कर दीजिए बी आपका आ गया म्यू ज़ीरो एन आई तो ये जो है मेथड ये हम तब यूज़ कर सकते हैं जब लंबा सोलेनॉइड है लॉन्ग सोलेनॉइड है, क्योंकि इसमें जितने भी पॉइंट्स हो गए अंदर, उसको हम इक्विवेलेंट मान सकते हैं और जो मैग्नेटिक फ़ील्ड बाहर की है सोलेनॉइड से बाहर, उसको हम यूनिफॉर्म मान सकते हैं। जो क्योंकि बाहर आप कह रहे हैं कि ये ज़ीरो है, तभी तो ये चल, चलेगा। जब हमने शुरुआत में कहा कि ये ज़ीरो है, तभी तो ये काम करेगा। अगर ये फाइनाइट लेंथ की है, तब ये काम नहीं करेगा। ये वाला इक्वेशन ये आपकी जो इक्वेशन आई है। अगर सोलेनॉइड की फाइनाइट लेंथ है, लेंथ फाइनाइट है तो हम क्या करेंगे, इसमें डायरेक्ट आपको इक्वेशन बताते हैं। इसमें बायोट सेवर्ट लॉ लगाया गया है और इसको निकाला गया है। अब देखिए कोई पॉइंट पी है, इस पे निकालना है, यहाँ एंड से हमने इसको ज्वाइन कर दिया। ये अल्फ़ा वन है, ये अल्फ़ा टू। तो इसकी इक्वेशन एन इसके टर्न्स हैं। तो जो मैग्नेटिक फ़ील्ड बनेगी वो है mu zero N I by two और ये अल्फ़ा वन अल्फ़ा टू का sine alpha one sine alpha two जुड़ेगा। टोरॉइड क्या होता है? सोलेनॉइड के जो दो एंड है, अगर उसको जोड़ दें और एक बेंड सर्कुलर फॉर्म बना दें तो उसे हम कहते हैं टोरॉइड। ये सोलेनॉइड का ही एक एक प्रारूप समझ लीजिए। सोलेनॉइड को ही घुमा के जोड़ दिया गया सर्कुलर फॉर्म में, इसको हम टोरॉइड कहते हैं। एक टोरॉइड को आप कैसे बना सकते हैं? आप बहुत करीब घुमाइए, वाइंड करिए, एक कॉपर वायर जो इंसुलेटेड है, एक नॉन कंडक्टिंग, कोई भी नॉन कंडक्टिंग आपका रिंग ले लीजिए, उसके ऊपर इसको घुमा दीजिए। यानी कि शेप जो टोरॉइड का है वो किस तरीके से होता है, डोनट शेप कह सकते हैं, या जो आपके आ, कार के जो टायर के अंदर ट्यूब लगता है उस तरीके का शेप होता है। तो जो मैग्नेटिक फ़ील्ड इसके अंदर बनेगी, टोरॉइड जिसमें ये करंट बह रहा है और घुमावदार करंट बह रहा है, इसको हम एम्पियर सर्किटल लॉ से निकाल सकते हैं। मान लीजिए कोई एक पी पॉइंट है, ये अंदर की बात कर रहा हूँ मैं, ये पी पॉइंट है, यहाँ पर हमको निकालना है जो यहाँ से यहाँ तक आर डिस्टेंस पे है, यहाँ पर निकालना है कि मैग्नेटिक फ़ील्ड कितनी होगी। तो हम क्या करते हैं, ये डॉट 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 देखिए, एक रेड कलर के डॉट में आपको दिख रहा होगा, एक सर्कल हमने लिया जिसका आर डिस्टेंस है, इसको हम एम्पेरियन लूप की तरह ले, लेते हैं। और जो मैग्नीट्यूड है मैग्नेटिक फ़ील्ड की, वो इधर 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 हर एक पॉइंट पे जो डॉट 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 करके आपको एक सर्कल दिख रहा है, वहाँ पर सेम रहेगी इस पूरे लेप में, लूप में।
अब मैग्नेटिक इसकी डायरेक्शन क्या होगी? हमेशा हम जानते हैं जब सर्कल की बात करते हैं तो अगर करंट यूँ बह रहा है तो टेंजेंशियल रहेगी हमेशा। जो मैग्नेटिक फ़ील्ड की डायरेक्शन होगी टेंजेंशियल होगी। तो हम यहाँ पर बी डॉट डी को कह सकते हैं बी डी एल बी और D L again cos zero दोनों के बीच में बी और डी एल के बीच में कॉस ज़ीरो है तो बी डी एल आ जाएगा। बी को बाहर ले लीजिए इंटीग्रेशन ऑफ़ डी एल आएगा। डी एल का मतलब क्या है कि आप पूरा एक यहाँ से यहाँ तक आप चले गए और ये क्योंकि सर्कल है, इसका टू पाई आर जो होगा वो इंटीग्रेशन ऑफ़ डी एल होगा। तो ये टू पाई आर यहाँ पर लिख दीजिए बी टू पाई आर. अब मान लीजिए यहाँ पर ये जो टर्न्स है, ये जैसे जो घुमावदार टर्न्स है वो एन टर्न्स है और सब में I current जा रहा है। तो टोटल करंट कितना होगा? एन इंटू आई तो एम्पियर सर्किटल लॉ क्या कहता है? बी डॉट डीएल होगा म्यू ज़ीरो एन आई लेकिन अभी अभी आपने कहा बी डॉट डीएल ये बी इंटू टू पाई और होता है, इसको और इसको इक्वेट कर दीजिए। तो इसको इक्वेट करेंगे तो बी आ जाएगा mu zero N I by two pi R, यानी कि अगर आप स्मॉल एन को कह रहे हैं capital N by two pi R, ये आपका, ये आ गया number of turns per unit length. अगर इसको इस तरीके से मान के चल रहे हैं तो यहाँ कैपिटल एन लिख सकते हैं, बस कैपिटल एन क्या होना चाहिए? जितने भी टर्न, जितने भी नंबर ऑफ़ टर्न्स है इंटू टू पाई आर, ये होगा। ये इक्वेशन है मैग्नेटिक फ़ील्ड की जो टोरॉइड के अंदर है। ये मैग्नेटिक फ़ील्ड यूनिफॉर्म है हर पॉइंट अगर आप टोरॉइड पे लें, यहाँ यहाँ यहाँ। अगर आइडियल टोरॉइड है तो जो टर्न है वो पूरे सर्कुलर होंगे। तो इस टोरॉइड में जो मैग्नेटिक फ़ील्ड होगी अंदर की तरफ़ वो यूनिफॉर्म होगी और बाहर की तरफ़ ज़ीरो होगी। लेकिन जो टोरॉइड है जो हम नॉर्मली लेते हैं वो हेलिकल शेप में होती है, तो थोड़ा सा मैग्नेटिक फ़ील्ड आपको बाहर की तरफ़ भी मिल सकती है। जो न्यूक्लियर फ्यूजन है, एक डिवाइस टोकोमैक इसमें यूज़ होता है ताकि प्लाज्मा को कन्फाइन कर करके रखा जा सके, अंदर की तरफ़ रखा जा सके। तो टोरॉइड एक ऐसा कंपोनेंट है जो इसमें टोकामैक में यूज़ होता है। अब हम फोर्स निकालना चाहते हैं एक करंट कैरिंग वायर में जो मैग्नेटिक फ़ील्ड में रखा हो। जैसे ही ऑर्स्टेड साहब का जो ऑब्जर्वेशन आया तो एम्पियर साहब ने और एक दूसरा ऑब्जर्वेशन लिया। उन्होंने एक और चीज़ देखी। उन्होंने कहा दो पैरेलल वायर अगर इस तरीके से रखे गए तो ये एक दूसरे पे अट्रैक्टिव फोर्स इनके बीच में लगता है, एक दूसरे को एक खींचते हैं, यदि करंट सेम डायरेक्शन में हो और अगर करंट उल्टे डायरेक्शन में हो तो ये एक दूसरे को रिपेल करते हैं, अपोजिट डायरेक्शन में हो तो रिपेल करते हैं। ये इनका ऑब्जर्वेशन था एम्पियर साहब का। हम ये जानते हैं कि मैग्नेटिक फ़ील्ड जो क्रिएट होगी, मतलब एक वायर से, ये वायर है है ना, इस वायर में जब करंट जाएगा तो मैग्नेटिक फ़ील्ड प्रोड्यूस होगी। तो ये जो है ये इसकी मैग्नेटिक फ़ील्ड में है। इसी तरीके से यहाँ भी करंट जा रहा है तो इसकी भी मैग्नेटिक फ़ील्ड बनेगी, उस उस मैग्नेटिक फ़ील्ड में ये दूसरा वायर है। ओके, तो इससे हमको ये पता चल गया कि अगर इस इंट्रैक्शन को, ये जो आपस में इंट्रैक्शन है, जो करंट है पहला करंट जो पहले वायर में जा रहा है, करंट जो सेकंड वायर में जा रहा है, बीच में मैग्नेटिक फ़ील्ड है, लेकिन ये ये इसकी मैग्नेटिक फ़ील्ड में है, ये इसकी मैग्नेटिक फ़ील्ड में है।
या दूसरे शब्दों में कहें तो जो फोर्स काम कर रहा है दो वायर के बीच में, वो मैग्नेटिक फ़ील्ड के कारण, एक दूसरे की। अगर हमको ये फोर्स निकालना है दो वायर के बीच में तो हमको पता चलना पता चलना चाहिए या पता करना चाहिए जो फोर्स काम कर रहा है इस वायर, जो वायर में करंट जा रहा है, जब वो मैग्नेटिक फ़ील्ड में रखा गया। अब जो लॉ ये फोर्स बताएगा या एस्टैब्लिश करेगा उन्होंने एम्पियर साहब ने इसको एक्सपेरिमेंटली जब किया तो जो फोर्स काम कर रहा है एक करंट एलिमेंट आईडीएल पे, मैग्नेटिक इंडक्शन बी से उन्होंने कहा कि जो डीएफ है वो है इस करंट एलिमेंट क्रॉस बी, इनका क्रॉस प्रोडक्ट होगा। ये मैग्नेटिक फ़ील्ड है और ये करंट एलिमेंट है। यदि जो अगर एक स्ट्रेट वायर है जिसका लेंथ एल है, ये स्ट्रेट वायर है जिसका लेंथ एल है, इसमें I current जा रहा है, उसको हमने किसी मैग्नेटिक फ़ील्ड में रखा जो कि आप यहाँ देख रहे हैं बी में, तो जो फोर्स काम करेगा इस वायर पे, क्योंकि फोर्स काम कर रहा है ना, ये देखिए फोर्स काम कर रहा है, वो क्या होगा, फोर्स होगा I into L current element, क्योंकि ये डी एफ था ये डी एल है। जब हम फोर्स की बात करेंगे इस एफ, इसको एफ करते हैं, इसको एल करते हैं, पूरी लेंथ के लिए ले रहे हैं, I L cross B. ये आप अरेंजमेंट भी देख रहे हैं यहाँ पे। जो डायरेक्शन में आपका फोर्स होगा ये इस इस तरह डायरेक्शन में लग रहा है, यानी कि हम राइट हैंड रूल जो वेक्टर प्रोडक्ट का वो निकालेंगे, एल क्रॉस बी लेंगे, इन दोनों के परपेंडिकुलर होगा वो लेंथ और मैग्नेटिक फ़ील्ड के। मैग्नेटिक फ़ील्ड जिस डायरेक्शन में लगेगी, करंट जिस लेंथ जिस डायरेक्शन में होगा, लेंथ वेक्टर या करंट एलिमेंट वेक्टर उसके परपेंडिकुलर लगेगा ये। फोर्स दो पैरेलल कर, करंट कैरिंग वायर्स के बीच में क्या लगेगा? अब दो आपके पास, एक ये है एक दूसरा ये है, दो वायर्स हैं जिसमें करंट बह रहा है, पैरेलल है एक दूसरे के एक्स एक्सिस के, इनके बीच में दूरी है वाई। तो जो मैग्नेटिक फ़ील्ड किसी डिस्टेंस वाई पे पहले कंडक्टर के कारण क्या होगी, समझिएगा, पहले कंडक्टर के कारण मैग्नेटिक फ़ील्ड क्या लग रही है, वो बी वन मान लीजिए, mu zero by two pi, current I one बह रहा है बाय वाई और के वेक्टर, ठीक। अब जो स्ट्रेंथ है इस फ़ील्ड की वो हर पॉइंट पे सेम होगी क्योंकि दोनों पैरेलल हैं और ये आपका इस जगह पे इस जेड जेड डायरेक्शन में जो जो फ़ील्ड है वो जेड डायरेक्शन में होगी, इसीलिए हमने इसको एक वेक्टर भी लगाया हुआ है। अब जो फोर्स काम कर रहा है दूसरे वायर पे, इस वायर पे, इस लेंथ, इसके लेंथ के कारण वो क्या होगा, F2 होगा I two into L cross B one, क्योंकि ये इसकी मैग्नेटिक फ़ील्ड में, ये इसकी मैग्नेटिक फ़ील्ड में है यहाँ पर, करंट इसमें भी बह रहा है, लेकिन तो फोर्स क्या लगेगा आई टू इंटू एल, हम कह रहे हैं कि इसकी मैग्नेटिक फ़ील्ड में है, तो I two into L cross B one. अब इस बी वन की जगह इसको रख दीजिए तो क्या बनेगा, एफ टू बनेगा I one I two mu zero by two pi, two pi Y L I cross K. क्यों? क्योंकि आई टू जो है वो एक्स एक्सिस पे है, आई टू एक्स एक्सिस पे है, तो I cross J, I cross K क्या होता है, माइनस जे, तो ये माइनस हो गया, ये जे हो गया, फिर ये चीज आ गई।
अब ये जो F2 है ये बता रहा है कि ये नेगेटिव वाई डायरेक्शन में, आपने नेगेटिव देखा, नेगेटिव आया। अब इसी तरीके से यही कॉन्सेप्ट लेके ये इसकी मैग्नेटिक फील्ड निकालेंगे और उसकी मैग्नेटिक फील्ड के कारण इस पे फोर्स निकालेंगे तो आपका F1 आएगा mu zero by two pi I one I two L Y Y J. तो ये F1 और F2 आपने जो देखा, जो अभी आपने F2 निकाला, ये F2 निकाला और ये F1 निकाला, तो दो, दोनों को अगर हम कंपेयर करें तो F1 और F2 दोनों बराबर हैं लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में है। ये एक फैक्ट बताता है या ये फैक्ट दिखाता है कि जो फोर्स काम कर रहा है वो अट्रैक्टिव फोर्स है उन दोनों के बीच में। यदि करंट फ्लो कर रहा है म्यूचुअली अपोजिट डायरेक्शन में, यानी कि एक यहाँ बह रहा है तो दूसरा यहाँ बह रहा है, तो एक रिपल्शन फोर्स होगा। इसका मतलब इस केस में यहाँ क्लियर ये भी हो रहा है कि न्यूटन का थर्ड लॉ भी आराम से ओबे हो रहा है। एम्पियर की डेफिनेशन क्या है? यदि हमारे पास इस इक्वेशन को लेके चले हम, F equal to minus mu zero by two pi I one I two L Y J bar, J vector, unit vector है वो। तो अगर इसमें हम I one और आई टू को रख दें वन एम्पियर, जो डिस्टेंस है दो वायर के बीच में हमने कहा कि वन मीटर है, लेंथ है जो है आपका वन मीटर, तो जो फोर्स बन रहा है वो होगा mu zero by two pi, one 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 हो गया ना, बाकी सब वन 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 हो गया, म्यू जीरो बाई टू पाई यानी कि टू इंटू टेन की पावर माइनस सेवन। तो ये जो फैक्ट है यही डेफिनेशन है एसआई यूनिट की बात करें एक एम्पियर करंट का, यानी कि जो मैग्नेटिक फोर्स काम कर रहा है पर मीटर लेंथ, दो इनफाइनाइट वायर लॉन्ग वायर है जो पैरेलल है एक दूसरे के और डिस्टेंस एक मीटर पे है वैक्यूम में, और जिनमें दोनों में करंट बह रहा है टू इंटू टेन की पावर माइनस सेवन न्यूटन, तो जो करंट पास हो रहा होगा इनके बीच में वो होगा वन एम्पियर। ये इसकी डेफिनेशन है। इस फिगर में एक बहुत, एक ये लंबा वायर जा रहा है जिसमें करंट बह रहा है I one, ये वाई डायरेक्शन में है। एक और आपका कंडक्टिंग वायर है जिसकी लेंथ है एल, यहाँ से लेकर यहाँ तक एल है इसकी लेंथ, इसमें करंट बह रहा है आई टू, इसको एक्स, एक्स एक्सिस के डायरेक्शन में रखा गया और यहाँ से यहाँ दूरी है इसकी और इसकी दूरी है ए। आपको टॉर्क निकालना है जो इस वायर पे काम कर रहा हो इसके रिस्पेक्ट में, ओ के रिस्पेक्ट में। तो जो फोर्स काम कर रहा है, एक हम एक काम करते हैं, इसमें से एक छोटा सा एलिमेंट लेते हैं डीएक्स, ठीक, आई टू इसमें करंट बह रहा है तो डीएक्स छोटा सा पार्ट लिया, तो फोर्स जो काम कर रहा है इस current element I two dx पे, और डिस्टेंस कितना है यहाँ से यहाँ तक, मान लीजिए इस डीएक्स का डिस्टेंस है एक्स, हमने एक्स लिया, तो डीएफ कितना हो जाएगा आई टू डीएक्स और आई डायरेक्शन में एक्स डायरेक्शन में क्रॉस बी।
अब बी क्या है? क्योंकि आई इस I one की मैग्नेटिक फ़ील्ड में है ये तो बी होगा mu zero I one two pi x और ये माइनस के डायरेक्शन में होगा मैग्नेटिक फ़ील्ड राइट जो मैग्नेटिक फ़ील्ड है, उस उस, वो इसके कारण मैग्नेटिक मैग्नेटिक फ़ील्ड क्या बन रही है? इस एक्स डिस्टेंस पे जहाँ पर डीएल रखा हुआ है, वो हमने निकाला। अब जो डीएफ क्या होगा, इसकी जगह पे ये रख दीजिए। डीएफ क्या बनेगा? I two d x I mu zero I one two pi x I जो क्रॉस के होता है, वो माइनस जे होता है तो माइनस माइनस कट जाएगा जे आ जाएगा। Mu zero I one I two d x by two pi x अब टॉर्क क्या काम कर रहा है? हमको टॉर्क निकालना है। जो क्वेश्चन में कहा गया है कि आपको टॉर्क निकालना है। टॉर्क क्या होता है? जो यहाँ से यहाँ तक जो डिस्टेंस है और जो फोर्स लग रहा है, यानी कि X I cross D F जो टॉर्क है यहाँ पर, इस जगह से अगर लें तो एक्स आई डी एफ़ की जगह आप ये रख दीजिए, ये आ जाएगा। फिर से आई क्रॉस जे आपका के हो जाएगा, और ये चीज़ बचेगी। अब ये डी टो है, लेकिन आपको निकालना कहाँ है? हमने तो छोटा सा एलिमेंट लिया था। हमको इस पॉइंट से इस पॉइंट तक निकालना है, यानी कि ए से लेकर ए प्लस एल तक निकालना है। तो हम क्या करेंगे? इसको इंटीग्रेट कर देंगे ए से लेकर ए प्लस एल तक। तो ए से लेकर ए प्लस एल तक इंटीग्रेट करेंगे, ये dx है। dx क्या होगा? dx का x आएगा, एक बार a plus L रखेंगे, एक बार a रखेंगे, माइनस करेंगे, ये टॉ हो गया, एक के डायरेक्शन में होगा, मतलब z पॉजिटिव z डायरेक्शन में होगा। इस फिगर में एक स्ट्रेट वायर है PQ, ये PQ है, इसका लेंथ दिया है दो मीटर, इसमें चार एम्पियर का करंट जा रहा है और ये यहाँ से यहाँ तक दूरी है इसकी चार मीटर। इससे इससे दूरी एक बहुत लंबा वायर है, इनफाइनाइट समझ सकते हैं, इसके बीच में दूरी है चार मीटर की, ये चार मीटर है। आपको फोर्स निकालना है इस वायर पी क्यू पे, जो तब जब इस वायर पे करंट बह रहा है चार एम्पियर। तो न्यूटन का थर्ड लॉ ऑफ़ मोशन देखेंगे तो जो फोर्स एग्जर्ट किया जाएगा छोटे वायर द्वारा इस लॉन्ग वायर पे, वही सेम फोर्स होगा जो ये बड़ा वायर छोटे वायर पे कर रहा होगा। तो बेटर ये रहेगा कि हम जो फोर्स है इस छोटे वायर पे जो काम कर रहा है वो हम निकालें। मान लीजिए इस छोटे वायर पे, क्योंकि ये इसकी मैग्नेटिक फ़ील्ड में रखा हुआ है, इसकी मैग्नेटिक फ़ील्ड में ये रखा हुआ है, तो जो मैग्नेटिक फ़ील्ड है इस छोटे वायर पे, इस बड़े वायर के कारण वो क्या होगी, बी इक्वल टू, क्योंकि करंट इस यहाँ बह रहा है, इसकी मैग्नेटिक फ़ील्ड में है, तो mu zero I by two pi y, यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस है। ओके, ये जो एन कैप है यूनिट वेक्टर है बी के डायरेक्शन, जो भी डायरेक्शन में बी होगा उसके डायरेक्शन में।
अब इस फोर्स लॉन्गर वायर पे क्या लग रहा है, क्योंकि करंट I to यहाँ बह रहा है, इसके कारण यहाँ पर फोर्स क्या पड़ रहा है, F two I two into ये लेंथ क्रॉस बी, है ना। अब जो लेंथ है और जो मैग्नेटिक फील्ड है वो आपके परपेंडिकुलर है, तो साइन आपको पाई बाई टू वन हो जाएगा। तो आप इसको लिख सकते हैं आई टू एल बी, ये इसको इस बी की जगह डाल दीजिए तो आपका क्या आ जाएगा, ये वैल्यू आ जाएगी। सारी की सारी वैल्यू हमें पता है, जो जो इस क्वेश्चन दी है उसको रखिए, आपका फोर्स है इतना न्यूटन आ जाएगा। ये फोर्स आपका अट्रैक्टिव होगा। एक वायर है यहाँ से लेकर यहाँ तक, इसमें करंट जा रहा है आई, इसको इस स्क्रीन पे रखा गया, प्लेन ऑफ पेपर पे रखा गया, एक मैग्नेटिक फील्ड है इंडक्शन बी, इसको अप्लाई किया गया। अब इसका डायरेक्शन क्रॉस है, यानी कि ये स्क्रीन के अंदर जाना है, पेपर के अंदर जा रहा है, मैग्नेटिक फील्ड इसके अंदर जा रही है। आपको फोर्स निकालना है जो इस वायर पे काम कर रहा है। एक स्ट्रेट लाइन ए वन से लेकर बी वन तक इसको ज्वाइन किया, जो ट्रू पार्ट नहीं है, पार्ट तो ये नीला कलर का है, ये जो यहाँ पर जा रहा है। जो वायर है वो वन मीटर की, यहाँ से यहाँ तक वन मीटर की लेंथ है। तो जो फोर्स काम कर रहा है इस करंट एलिमेंट पे, मान लीजिए आप कोई आईडीएल छोटा सा पार्ट ले लीजिए, मैग्नेटिक फील्ड बी है, वो क्या होगा, dF will be equal to IDL cross B. Total force क्या काम करेगा, इन दोनों को इंटीग्रेट कर दीजिए, जो इंटीग्रेशन है पूरे लेंथ पे लिया गया। तो इंटीग्रेशन ऑफ डीएल क्या होगा, वो ए वन बी वन, मतलब ये पूरा लेंथ हो जाएगा, integration of A one B one, जो कि आपको बताया गया ए वन बी वन की लेंथ वन मीटर है, ये वन हो गया। और यहाँ पर आप वन जैसे वन रखेंगे तो ये केवल आई आएगा और बी आएगा। तो बेसिकली अगर आप इन सब चीजों को दरकिनार करें तो सीधा आई भी आ जाएगा, राइट। एक इलेक्ट्रिक चार्ज जो मूव कर रहा हो मैग्नेटिक फील्ड में, उस पर फोर्स क्या लगने वाला है और लॉरेंट्स फोर्स क्या होता है। हमने पहले जो डिस्कशन किया है उसके हिसाब से जो करंट आई फ्लो कर रहा है एक क्रॉस सेक्शनल एरिया में आई ए पे, तो करंट है आपका आई, ये होता है N A V D, V D आपका ड्रिफ्ट वेलोसिटी है, क्यू आपका चार्ज है, तो क्यू यहाँ पर चार्ज हो गया पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल का, एन इसमें जितने फ्री चार्ज है, लेकिन ये free charge per unit volume है, ध्यान रखिएगा एन जो है वो free charge per unit volume है, और वी डी जो इसमें है वी सब डी सबस्क्रिप्ट डी, ये आपका ड्रिफ्ट वेलोसिटी है। आईडीएल आपका करंट एलिमेंट होता है, तो आईडीएल निकालना है तो क्या करेंगे, आई को यहाँ रख देंगे, साथ में डीएल लगा देंगे, तो ये आपका Q N A V D D L आ गया। तो वी डी और डीएल ये आपके सेम डायरेक्शन में है।
जब इस कंडक्टर को रखा जाएगा मैग्नेटिक फ़ील्ड में जिसकी इंटेंसिटी है बी, तो फोर्स क्या काम पर करेगा इस पे? जो आइडियल एलिमेंट है यानी करंट एलिमेंट है उस पर फोर्स क्या काम करेगा? I D L cross B. तो हम क्या करेंगे, इस आइडियल की जगह पे इसको रखते हैं ये वाले को, और यहाँ पर वीडी क्योंकि हमारी ये वेक्टर फॉर्म में है तो वीडी क्रॉस बी हो गया है। लेकिन देखिए ये n into A into D L क्या है? आपने कहा कि ये n है number of charge carrier per unit volume, यानी कि अगर चार्ज माने C या Q तो पर यूनिट वॉल्यूम है, राइट। तो जो N A N A into D L क्या होगा, टोटल जो नंबर ऑफ चार्ज पार्टिकल है उस करंट एलिमेंट में आ जाएँगे। ये ए इंटू डी एल यानी कि एरिया, और हमने लेंथ मल्टीप्लाई किया, वॉल्यूम आ गया, वॉल्यूम का एन से मल्टीप्लाई किया तो टोटल नंबर ऑफ चार्ज हो गया। अगर इसको मैं वॉल्यूम से मल्टीप्लाई कर दूँ तो टोटल चार्ज आएगा, वो यहाँ पर काम किया हुआ है। तो जो मैग्नेटिक फोर्स काम कर रहा है एक, एक सिंगल पार्टिकल जो चार्ज क्यू है, वो एफ एम कैसे दिखाया जाएगा? एफ एम आपका किसी एक मैग्नेटिक फोर्स, एफ एम मैं कह रहा हूं क्योंकि ये मैग्नेटिक फोर्स है, ये क्या काम कर रहा है आपका फोर्स हो गया आपका डी एफ ये वाला, और हम कह रहे हैं कि जो magnetic force acting on a single particle of charge Q, तो इसके हिसाब से D F by N into A V D L ये आ गया आपका। तो हम डी एफ की जगह जो हमने यहाँ पर दर्ज किया वो लिख देंगे, वो आपका आ गया। तो इस चीज को यहाँ लिखा और N A V D L जो जो कट सकता है कट गया। तो जो फोर्स है, जो मैग्नेटिक फोर्स है वो आ गया Q V D cross B. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको हम आगे बहुत यूज करने वाले हैं और इसी के बारे में डिस्कशन हम कर रहे हैं। अब जो एफ एम है, अब इसको मैं अगर कहूं कि ये वी डी क्रॉस बी है तो V D B, V D और बी और साइन थीटा आएगा। तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं? इसको हम लिख सकते हैं B Q V D sine theta. तो ये आपको बता रहा है कि चार्ज स्टेशनरी है तो ये फोर्स जीरो होगा। इस साइन थीटा को ध्यान रखिएगा और वी डी को ध्यान रखिएगा। अगर वी डी जीरो है तो फोर्स जीरो हो जाएगा। और यदि इन जो साइन थीटा यानी कि एंगल, ये थीटा किसी तरीके से आना चाहिए आपका, साइन थीटा आपका आना चाहिए जीरो। कहने का मतलब कि यदि चार्ज मूव कर रहा है या तो पैरेलल या तो एंटी पैरेलल मैग्नेटिक फील्ड की, तो ये फोर्स जीरो हो जाएगा दोनों ही केसेस में। ये पॉसिबिलिटी है, तब फोर्स जीरो होगा। यदि ये चार्ज क्यू मूव कर रहा है इलेक्ट्रिक फील्ड इसकी इंटेंसिटी ई जो मैग्नेटिक फील्ड बी में काम कर रहा है, तो उस पर एक इलेक्ट्रिक फोर्स भी लगेगा। ये जो है ये तो मैग्नेटिक फोर्स है, एक इलेक्ट्रिक फोर्स भी लगेगा जो क्यू इंटू ई होता है। क्यू चार्ज है, ई आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड है। तो इस सर्कमस्टांसेस में इस पे दो चीजें लग रही हैं, मतलब एक चार्ज पे टोटल फोर्स क्या होगा, एक तो आपका इलेक्ट्रिक फोर्स होगा, आपका एक मैग्नेटिक फोर्स होगा। यानी कि आप इसको बोलेंगे एफ क्या होगा, क्यू आपने लिया E plus V D cross B, यानी कि आपने इसको, इसको और इसको दोनों को जोड़ दिया। इनको जोड़ते ही क्या आया? ये, जिसमें एफ़ एम आप बोल रहे हैं कि यही चीज़ है। तो ये जो फोर्स है, हमको जो मिला, जो कंक्लूसिव फोर्स है, इसको हम कहते हैं लॉरेंट्स फोर्स। यह है लॉरेंट्स फोर्स। जो मैग्नेटिक फोर्स काम कर रहा है किसी चार्ज पे, ये मैग्नेटिक फ़ील्ड में चल रहा है, वो परपेंडिकुलर होगा जो वेलोसिटी है उस पार्टिकल की। और जो काम किया गया इस फोर्स द्वारा, वो ज़ीरो है। इसका मतलब जो काइनेटिक एनर्जी कांस्टेंट रहेगी। जो डायरेक्शन है वेलोसिटी का, वो चेंज होगी हर एक इंस्टेंस पे। तो मैग्नेटिक मैग्नीट्यूड या वैल्यू जो मैग्नेटिक फोर्स की है, वो डिपेंड किस पे करती है? वेलोसिटी क्या है पार्टिकल की। तो ये जो फोर्स है, इसको हम कहते हैं वेलोसिटी डिपेंडेंट फोर्स। ये जो फोर्स आया, उसे हम कहते हैं वेलोसिटी डिपेंडेंट फोर्स। एक पार्टिकल है जिसका चार्ज है टू टू कोलम ये पास हो रहा है एक मैग्नेटिक फ़ील्ड जो फोर के टी से दिया हुआ है। के इसका यूनिट वेक्टर है जिस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फ़ील्ड है। एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फ़ील्ड है जिसकी वेलोसिटी ये दी हुई है। यदि लॉरेंस फोर्स जो काम कर रहा है वो 400 आपका न्यूटन है, आपको इलेक्ट्रिक फ़ील्ड इस रीजन में बतानी है। तो लॉरेंस फोर्स कैसे बनेगा? एफ, हम लॉरेंस फोर्स जानते हैं क्यू ई प्लस ये वी डी है, ड्रिफ्ट वेलोसिटी है, वी वेलोसिटी हमको दी हुई है क्रॉस बी। क्यू आपके पास टू है, वी आपको ट्वेंटी फाइव जे दिया हुआ है, बी आपके पास है और एफ आपके पास है, उसको यहाँ रख देंगे। हमको अल्टीमेटली ई निकालना है। अब देखिए यहाँ पर जैसे हम ये रखेंगे जे क्रॉस के, ये होता है आई, क्रॉस इसका प्रोडक्ट होता है आई। अब इस 200 आई और 400 आई को, मतलब 200 आई को इस तरफ़ ले आ सकते हैं, ये आपका 200 आई आएगा, 2 ई आपका 200 आई आ गया, इसको डिवाइड करिए 2 से तो आपका ये 100 आई आ गया, ये इलेक्ट्रिक फ़ील्ड होगी। कॉपर में इतने फ्री कंडक्टिंग इलेक्ट्रॉन्स है पर क्यूबिक मीटर, पर वॉल्यूम बता रहा है, कहने का मतलब ये। एक कॉपर वायर जिसकी जो कॉपर वायर है उसकी लेंथ है एक मीटर, क्रॉस सेक्शनल एरिया आपका इस, इस, इतना है, उसको कहाँ रखा गया, वो परपेंडिकुलरली रखा गया मैग्नेटिक फ़ील्ड इतनी उससे, उसके साथ। जो फोर्स काम कर रहा है इस वायर पे वो इतना है, आपको ड्रिफ्ट वेलोसिटी निकालनी है फ्री इलेक्ट्रॉन की। तो क्या क्या चीजें इसमें दी हुई है, क्या किस तरीके से निकलेगा इसको देखिए। मैग्नेटिक फोर्स जो काम कर रहा है वायर पे वो एफ है आपका I L cross B. तो यहाँ पर जो वायर है परपेंडिकुलर है इस मैग्नेटिक फ़ील्ड के, इसका मतलब एल क्रॉस बी साइन आपका पाई बाई टू आएगा, पाई बाई टू आपका जो वैल्यू है वो वन बन जाएगी। तो I L B इसको लिख सकते हैं। फोर्स आपके पास इतना दिया हुआ है, बी आपके पास इतना है, एल इस आपके पास इतना है, आई इससे निकाल सकते हैं, ये आई हम निकाल सकते हैं, आई होगा एफ बाई बी एल, ये वैल्यूज रखिए आपका आई आ गया। अब हम जानते हैं जो आई है वो होता है A V D into N into E. इसमें एन क्या है, number of electrons per unit volume, ध्यान रखिएगा ये पर यूनिट वॉल्यूम की बात हो रही है, ठीक। ये आपको ये वैल्यू दी हुई है। अब एरिया कितना है, ए और ई कितना है। तो अगर इससे अगर आप वी डी निकालना चाहें तो आई, क्योंकि आई हम यहाँ से निकाल चुके हैं, तो इसको रख दीजिए I by N into A into E, V D यहाँ से आएगा जो वेलोसिटी है, ड्रिफ्ट वेलोसिटी है, सारी वैल्यूज रखिए, ये आपकी इतनी ड्रिफ्ट वेलोसिटी आ जाएगी। आपको इक्वेशन लिखनी है मैग्नेटिक फोर्स की जो काम कर रहा है पार्टिकल पे, जो मूव कर रहा है मैग्नेटिक फील्ड में। आपको न्यूटन इक्वेशन मोशन भी निकालनी है और ये भी बताना है कि जो काइनेटिक एनर्जी है इस पार्टिकल की वो कांस्टेंट रहता है टाइम के हिसाब से। तो आप देखिए ये आपका मैग्नेटिक फोर्स है Q V cross B. Force क्या होता है? मास इंटू एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन को कैसे लिख सकते हैं? M D V by D T. तो यहाँ पर D V by D T लिखेंगे, ये क्यू वी क्रॉस बी आएगा। अब जो डॉट प्रोडक्ट है दोनों साइड में हम वी वी से डॉट प्रोडक्ट ले लेते हैं, यहाँ भी वी ले लिया हमने, यहाँ भी वी ले लिया। अब हम क्या करते हैं कि इसको देखते हैं। अब सवाल में दिया हुआ है कि जो v और b है वो आपके परपेंडिकुलर है, तो v और आपके v cross b, v cross b का डायरेक्शन क्या होगा? परपेंडिकुलर होगा, और वो v से परपेंडिकुलर होगा। तो अगर इसका डॉट प्रोडक्ट निकालते हैं तो ये क्रॉस प्रोडक्ट निकालते हैं और इसका डॉट प्रोडक्ट निकालते हैं, इसका क्रॉस प्रोडक्ट जो भी आएगा उसका डॉट इससे निकालते हैं तो ये जीरो हो जाएगा। इसका मतलब ये वाली चीज जीरो हो जाएगी। अब ये v को अंदर ले लें, ये v डॉट v है, यानी कि v स्क्वायर आप ले सकते हैं इसको। हाफ हमने यहाँ ले लिया, अगर टू यहाँ भी हाफ ले लें तो कोई दिक्कत नहीं क्योंकि यहाँ जीरो ही है, तो हाफ ले लिया, हाफ को अंदर कर दिया, हाफ एम वी स्क्वायर, तो d by D T of half M V square आपका जीरो आ गया। अब किसी भी चीज का डी बाई डी टी करेंगे या d by d by d x करेंगे किसी भी वैल्यू का, अगर वो आपका जीरो आता है इसका मतलब ये कांस्टेंट होना चाहिए। मान लीजिए सी है, ये कांस्टेंट होना चाहिए, इसका मतलब ये half M V square constant है जो कि सवाल में पूछा गया। मान लीजिए कि एक पार्टिकल मास एम है, इसका चार्ज क्यू है, इसको इंसिडेंट किया गया एक एक्स जेड प्लेन में, ये एक्स है ये जेड प्लेन, इसकी वेलोसिटी we दी हुई है जिसका डायरेक्शन एंगल थीटा बना रहा है, एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है जो आपके एक्स एक्सिस के अलोंग लगाई गई है। आपको बताना है कि जो मोशन है इस पार्टिकल का वो हेलिकल होगा, इस तरीके से हेलिकल होगा, और आपको ये पिच भी बतानी है, ये जो पिच है ना ये बतानी है। अब आप देखिए कि अगर हम दो कंपोनेंट लें जो वेलोसिटी है एक्स जेड प्लेन में, इसमें एक तो बनेगा आपका ये जैसे वी है, तो एक तो वी साइन थीटा बनेगा, एक ये थीटा है, तो एक तो वी साइन थीटा बनेगा और एक वी कॉस थीटा बनेगा, ये दो हमारे पास आ गए। अब जो वी एक्स कंपोनेंट है, आप इस फिगर के हिसाब से देखें, ये डायरेक्शन में है किसके, मैग्नेटिक फील्ड के। तो अगर आप इसको इस तरीके से करें, Q into V X, V X velocity जो उसका जो कंपोनेंट वी एक्स है, और क्रॉस बी, तो ये जीरो आएगा क्योंकि इनके बीच में जो एंगल बन रहा है, क्योंकि फोर्स आपका जीरो है, फोर्स आप कहते हैं क्यू इंटू वी, ये फोर्स ही तो है, F is equal to Q into V X into B. तो जब फोर्स आपका जीरो होगा तो पार्टिकल ये कांस्टेंट वेलोसिटी से चलेगा, वी एक्स जिसमें वी कॉस थीटा है वो आपका एक्स, एक्स एक्सिस में।
अब जो वीजेड कंपोनेंट निकालने के लिए क्या करेंगे, अगर फोर्स निकालना है, ये फोर्स ही तो था, तो फोर्स अब इस वी एक्स की जगह वीजेड ले लेंगे। अब यहाँ पर के कंपोनेंट आएगा या आई कंपोनेंट आएगा, यहाँ पर आई आई कंपोनेंट था इसलिए इसको हमने जीरो किया। या यहाँ के और आई आया, इसका मतलब जे बनेगा यहाँ पे, ये Q V sub Z B ही आएगा। अब ये जो फोर्स काम कर रहा है ये परपेंडिकुलर है इस वी जेड से, इसका मतलब पार्टिकल जो है वो सर्कुलर मोशन करेगा वाई जेड प्लेन में, उसकी जो लीनियर वेलोसिटी होगी वी जेड होगी। अब जो सेंट्रीपिटल फोर्स है जो इस, अब क्योंकि ये घूम रहा है तो सेंट्रीपिटल फोर्स भी लगेगा जो सर्कुलर मोशन में इसको चलाएगा, वो किसके बराबर होगा, क्यू वी बी जेड किसके, वी जेड इंटू बी किसके बराबर होगा, M V square by R. M V square R आपका सेंट्रीपिटल फोर्स है, दोनों को इक्वेट करेंगे, आर आपका M into V Z by Q B आएगा। इसका मतलब वी जेड को आप वी साइन थीटा लिख सकते हैं। अब जब ये सर्कुलर मोशन में रख, चल रहा है तो टाइम टाइम पीरियड कितना होगा, टू पाई आर, पूरा डिस्टेंस जो है, और इसकी वेलोसिटी आप वी जेड ले लीजिए। तो जो रेडियस है सर्कुलर पाथ का इस पार्टिकल का, उसको हम इस तरीके से निकाल सकते हैं। क्यों, रेडियस जो सर्कुलर पाथ का है वो इससे टी टाइम पीरियड निकलेगा T equal to two pi R by V Z, right. अब आप क्या कर सकते हैं, वी जेड की जगह वी साइन थीटा लिख सकते हैं, वी साइन थीटा। तो T equal to two pi R by V sine theta, यानी कि two pi into M by Q B, आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं। तो जो पार्टिकल है वो कवर करता है कितना डिस्टेंस, अगर एक टाइम इंटरवल आप ले लें टी, तो डिस्टेंस कितना ट्रेवल किए, V x into T travel करेगा ये। तो जो डिस्टेंस ट्रेवल किया गया वो कितना होगा, two pi M into V X by Q B. हमने क्या किया, वी एक्स की जगह जो हमारे पास वी एक्स हमारे पास है, टी हमारे पास है, तो वी एक्स के साथ जो टी था उस टी की जगह हम इसको रख सकते हैं, राइट। तो हमने यहाँ पर रख दिया इसको, तो बेसिकली टू पाई एम वी की जगह फिर से वी कॉस थीटा लिख दिया, ये आपका आ गया बाई क्यू बी। ध्यान रखिएगा यहाँ पर हमने आर को इससे रिप्लेस किया है तब ये आया है, इसको आर की जगह रिप्लेस किया तब ये आया, तो यहाँ तक हमारा आ गया। अब इस डिस्कशन से बहुत क्लियर हो गया कि जो पार्टिकल मूव कर रहा है एक हेलिकल पाथ में जिसकी एक्सिस है एक्स, एक्स डायरेक्शन के अलॉन्ग, तो we x into T ये आपका पिच होगा यहां से यहां तक, ये we x into T जो है वही आपका पिच होगा। साइक्लोट्रॉन, जब हम न्यूक्लियर स्ट्रक्चर की स्टडी करते हैं तो बहुत हाई एनर्जी पार्टिकल हमें जरूरत होती है जो हम बम्बार्ड करेंगे न्यूक्लियस में, यानी कि हमको किसी तरीके से जो पार्टिकल्स है उनको हाई एनर्जी देनी है। इसके लिए जो चार्ज पार्टिकल्स है इसको हम बहुत तेज भगाएंगे और एक्सेलरेट करेंगे। इस, इस कार्रवाई को अंजाम देने के लिए ई ओ लॉरेंस साहब और एम एस लिविंगस्टन साहब, इन्होंने डेवलप किया एक इंस्ट्रूमेंट जो है साइक्लोट्रॉन।
इस इंस्ट्रूमेंट में जो फोर्स लग रहा है एक चार्ज पार्टिकल पे, जो मूव कर रहा है परपेंडिकुलर एक मैग्नेटिक फ़ील्ड में, वो कॉन्सेप्ट यूज़ किया गया। तो इसकी वर्किंग अगर हमें समझनी है तो हमको मोशन समझना पड़ेगा चार्ज पार्टिकल का, जो मूव करता है परपेंडिकुलर किसके उसमें आसपास या किसके एक्शन में, मैग्नेटिक फ़ील्ड के परव्यू में। तो हम एक पार्टिकल जो है चार्ज क्यू, ये चार्ज क्यू आपका पार्टिकल हो गया, इसकी वेलोसिटी आपकी v हो गई, एक मैग्नेटिक फ़ील्ड बी में इस तरीके से ये चल रहा है, ये वेलोसिटी हो गई। अब यहाँ जो मैग्नेटिक फ़ील्ड है ये स्क्रीन के अंदर तरफ़ जा रही है, पेपर के अंदर की तरफ़ जा रही है, और इलेक्ट्रॉन जो है वो इस, इस ऐसे मूव कर रहा है, यूँ यूँ सर्कुलर इस तरीके से मूव कर रहा है। अब हमारे पास जो इक्वेशन है, मैग्नेटिक फोर्स जो लगता है, एफ होता है क्यू वी क्रॉस बी, ये हम सीख चुके हैं, मैग्नेटिक फोर्स जितना लगता है पार्टिकल, अगर उसकी वेलोसिटी है और उस मैग्नेटिक फ़ील्ड के कारण उस पर वेलोसिटी आएगी, चार्ज क्यू है तो इसका मतलब V cross B, V B sine theta कर दे तो जो वैल्यू होगी इस फोर्स की वो क्यू बी साइन थीटा होगी, Q V B sine theta. और जो डायरेक्शन होगा इसका नॉर्मल होगा उस प्लेन के जो वी और बी बनाएगा, क्योंकि वी और वी क्रॉस बी के ही तो परपेंडिकुलर डायरेक्शन आएगा, क्रॉस क्रॉस है ना ये। तो क्यों जो जो पार्टिकल है वो मूव कर रहा है परपेंडिकुलर मैग्नेटिक फ़ील्ड के, तो जो वैल्यू होगी फोर्स की वो क्या होगी, Q V B sine theta आपका क्या हो गया, पाई बाई टू, वो आपका क्यू वी बी लिख सकते हैं। तो इस कंडीशन से क्लियर हो गया जो पाथ इस पार्टिकल पार्टिकल का होगा पर्टिकुलरली वो आपका सर्कुलर होगा, क्योंकि ये जो फोर्स है वो नॉर्मल है उसकी वेलोसिटी के हर एक मोमेंट पे, और जो वेलोसिटी है वो चेंज नहीं हो रही, वो केवल डायरेक्शन चेंज हो रहा है। देखिए यहाँ पर ये वेलोसिटी की डायरेक्शन ये है, यहाँ पर वेलोसिटी चेंज है, यहाँ पर डायरेक्शन चेंज है, इस तरीके से बेसिकली वो टेंजेंशियल है। तो ये सर्कुलर मोशन।